दोस्तों, जैसे कि आप लोगों ने वीडियो में देखा कि हम लोग निकल चुके हैं छोटानागपुर की रानी netarhat की ओर, और हम लोग रास्ता में जैसे जैसे आगे बढ़ते गए हमें बहुत ही खूबसूरत नज़ारे नजर आने लगे। और चलिए हम लोग आगे वीडियो में बढ़ते हैं और आप लोगों को आगे का नज़ारा दिखाते हैं।
यहाँ पे पूरा भयानक भीड़ भाड़ लग रहा है। सावधान रहे, सुरक्षित रहें, प्रकृति की शरण में जाओ और प्रकृति के जो भी जीव जंतु है सभी को बचाओ। और पुरानी बातें भी याद आ गई, अपन आया करता था अपना आर एक्स एक सौ पैंतीस से, तो वो सभी बातें भी याद आ गई कि यही जगह से हम लोग पार होके गए थे। उसमें तो भाई हिमालयन से भी ज़्यादा तेल पीता है टाइप का लगता था,
नहीं।
लेकिन एक नंबर गाड़ी है। और उस गाड़ी को जो पुराना है वो असल में वो है नाइनटीन नाइन्टी सेवन का गाड़ी।
Oh my God! Wow!
और netarhat यहाँ से चौबीस किलोमीटर की दूरी में स्थित है और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। आप इधर भी देखेंगे तो इधर भी आपको पठार देखने को मिलेंगे, इधर भी देखेंगे तो इधर भी आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो दोनों ओर आप देखेंगे तो आपको बहुत ही सुंदर खेत के नज़ारे देखने को मिलेंगे। और आप देखेंगे तो इधर आपको सूरज भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये सूरज भी अभी पूरी तरह से लगभग बादल में ढक ही चुका है। और अभी जो टाइमिंग हो रहा है आपका लगभग पाँच पाँच बारह दिखा रहा है, एक में पाँच पच्चीस दिखा रहा है। तो पाँच बारह में छः घटाएंगे तो आपका पाँच बज के छः मिनट हुआ है फ़िलहाल। सही में बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर नज़ारे हैं। अगर आप नहीं आए हैं तो आप ज़रूर आइए। ये रांची से आपका लगभग एक सौ सत्तर अस्सी किलोमीटर की दूरी में स्थित है netarhat. अगर आप झारखंड घूमने भी आते हैं तो आप यहाँ पे ज़रूर आइएगा, कम से कम एक बार। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सुंदर नज़ारे हैं। और हम लोग बनारी अभी घुस चुके हैं।
अश्विन भाई लेट से आए हो भाई, कुछ तो करना पड़ेगा। <laughs> हाँ, का अनुज भैया बोलिए। हाँ हाँ, पहले मिल लेते हैं। और डेनिस
तो अब आप ये सीन चेक करें दोस्तों, ये बहुत ही भयानक, बहुत ही सुंदर नज़ारे हैं। और ऊपर से अपना अश्विन भाई भी पहुंच चुका है, इसलिए बहुत ही मज़ा आ रहा है। अनुज भैया, राहुल भैया, फिर अश्विन, फिर राहुल, फिर हम, हम लोग पांच कोई हो चुके हैं। बहुत ही खूबसूरत नज़ारे हैं। और हम लोग घाटी प्रवेश कर चुके हैं, घाटी को हम लोग अभी पार करते हुए, और हम लोग घाटी को अभी जस्ट शुरुआती किए हैं। तो अगर मोड़ है तो थोड़ा सा सावधानी बरत के ही मोड़िएगा, क्योंकि थोड़ा सा दुर्घटना होने का ज़्यादा चांसेस रहते हैं।
भाई मेरे मज़ा तो अब आ रहा है क्योंकि अब हम लोग का तीन तीन गाड़ी हो चुका है और ऊपर से जो सुंदर नज़ारे हैं, ऊपर से हमें कहीं भी बारिश से हम लोग भींगे नहीं, इसलिए बहुत अच्छी बात है। बाकी तो अनुज भैया और इधर अश्विन लोग, इधर से ये लोग सबको भींग भींग के ही पहुँचे, बस हम ही लोग हैं, हम और राहुल जो कि हम लोग बचे हुए हैं, इसलिए चले बहुत ही अच्छी बात है। प्रभु का धन्यवाद हो कि हम लोग बारिश में नहीं भींगे, नहीं तो फिर हमें थोड़ा सा जैकेट के ऊपर पहनना पड़ जाता, थोड़ा सा और इधर उधर होना पड़ जाता, थोड़ा सा जूता वगैरह भींग जाने के बाद थोड़ा सा बहुत ही, थोड़ा सा नहीं बहुत ही दिक्कत हो जाता है। और इधर हमारे सैनिकगण, सेना के लोग जो कि हमारी सेवा के लिए, जो कि हमारी रक्षा के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं, इनको दिल से सलाम है।
इधर राहुल भैया पूरा <laughs> रोल में ही, इधर अनुज भैया पूरा ड्रोन उड़ाने में बिजी है। कहाँ भेज दिया जी पक्षी को? नहीं दिख रहा है,
वो तो ऊपर
दिखेगा इसे? हाँ दिख रहा है पक्षी। उसके बाद फिर इधर राहुल और इधर गुड्डू भाई।
यो बॉयस, मैं लेट से ज्वाइन किया,
<laughs> कैसे ऐसे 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 सब तरफ। तो फिर कहाँ पे फंस गया था? रास्ता में पानी उनी नहीं ना मिला?
एक भी नहीं मिला।
एक भी नहीं मिला, तब तो बहुत अच्छी बात है।
अभी यहाँ मिलने वाला है, सामने लग रहा है। मौसम दिखा दो उधर भी, उधर का मौसम खराब हो रहा है।
हाँ हाँ हाँ। और इधर देखेंगे तो इधर का भी मौसम बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मस्त है।
यहाँ पे ट्रक रोक दिया गया है, क्या पता शायद ख़राब हो गया है कि क्या हो गया है। बीच रास्ता में अचानक से इधर एक बस भी आ रही है, जिस कारण से जाम वगैरह कुछ लग गया है, कुछ पता नहीं चल पा रहा क्या पता क्या हो गया है, वो भी घाटी में, इसलिए ज़्यादा रिस्क तो नहीं लेना है, इसलिए हम लोग सट नहीं रहे हैं ज़्यादा। शायद ट्रक, अच्छा हाँ हाँ हाँ, यहाँ ओवरटेक करने के लिए ट्रक जगह ही नहीं है, यहाँ पे जगह ही नहीं है कि दो गाड़ी पार हो सके। यहाँ पे तो भाई कार गाड़ी को भी पार होने में थोड़ा सा दिक्कतें लग जाएगी, ऊपर से यहाँ पे तो ट्रक है और बस है भाई।
तो थोड़ा सा आप देखेंगे तो आपको इधर ट्रक वगैरह का आना जाना लगे रहता है, और ट्रक हो गया, बस हो गया, ये लोग बहुत ही भयानक तरीके से चलाते हैं घाटी में, क्योंकि उनका तो डेली का यही काम है, रोज़ आना जाना एक ही रास्ता से, तो उनका तो एक्सपीरियंस हो ही जाता है। हम लोग अभी है लेकिन उस प्रकार से नहीं है कि डेली हम लोग घाटी में ही चला रहे हैं। हम लोग का तो कभी कभार जब घाटी में आए इधर उधर तो हम लोग घाटी में चलाए, नहीं तो फिर तो जो होता है सब समतली रास्ता में होता है। अब आप ये चेक कीजिए, यहाँ से हम लोग अब घुस रहे हैं नेतरहाट की ओर। तो अब आप ये देखिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है, सावधान रहे, सुरक्षित रहें, प्रकृति की शरण में जाओ और प्रकृति के जो भी जीव जंतु है सभी को बचाओ। लेकिन जाके नष्ट नहीं करना है, हमें बचाना है, साथ में आगे बढ़ना है, क्योंकि यदि हम लोग यही पेड़ पौधों को काटेंगे तो फिर ये भी धीरे धीरे बंजर ज़मीन बन जाएगा धीरे धीरे, और जिस कारण से हमें बहुत सारी बीमारियों का शिकार होना पड़ेगा। जिस प्रकार से अगर आप शहर में देखेंगे तो आपको देखने को मिलेंगे कि ज़्यादा पेड़ पौधा नहीं होता है, जिस कारण से वहाँ के लोगों को बहुत सारी बीमारियाँ बहुत ही जल्द हो जाती है।
नहीं।
तो यहाँ पे लिखा हुआ है नेतर नेतरहाट की वादियों में आपका स्वागत है। सच में दोस्तों अब हम लोग नेतरहाट पहुँच चुके हैं, क्योंकि ये जो नज़ारे हैं ऐसे नज़ारे आपको झारखंड में आपको नेतरहाट में ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये पूरी तरह से प्रकृति से घिरा हुआ सुंदर क्षेत्र है, जिसे हम लोग छोटा नागपुर की रानी के नाम से भी जानते हैं। और सच में ये रानी से भी क्या, रानी से भी बढ़कर खूबसूरत है ये नेतरहाट।
Oh my God! Wow!
तो आप ये चेक करें गाइस, ये जो आप इधर देखेंगे और इधर देखेंगे जो नज़ारे हैं बहुत ही खूबसूरत नज़ारे हैं। यहाँ पे पूरा भयानक भीड़ भाड़ लग रहा है, क्योंकि पहले तो यहाँ आए थे तो उतना भीड़ भाड़ नहीं लगता था। तो सब अश्विन भाई लोग देखते हैं किधर चला गया है, तो पहले तो उन लोगों को खोजते हैं। सच में पूरा भयानक। अच्छा वो लोग सब भाई लोग उधर आगे हैं, अब यहाँ से डिसाइड करेंगे कि जाना किधर है। चलिए देखते हैं कि हम लोग अब टेंट लगाते हैं या फिर होटल लेते हैं, क्योंकि हम लोग हो गए पाँच कोई और ऊपर से टेंट है बस दो ही, तो फिर देखते हैं, चलिए जैसे भी होगा वैसे मैनेज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे गाय बैल के द्वारा यहाँ पे जगह को थोड़ा सा जाम किया गया था। <laughs> कोई बात नहीं, मजाक था। और अब हम लोग इधर आगे बढ़ते हैं, फिर चलिए देखते हैं कि अब क्या होता है। शायद हम लोग होटल में ही रुकेंगे जहाँ तक हमें लग रहा है।
तो भाई साहब हम लोग बहुत ही मुश्किल से पहुंचे होटल खोजते खोजते। एक तो पहली बात तो थोड़ा सा दिमाग भी खराब हो गया, फिर आखिरकार हम लोग को ये होटल मिल गया। तो फिर अब हम लोग रात में यहीं पे रुकेंगे, फिर कल का देखते हैं कल का क्या प्लानिंग होता है, वो रात में हम लोग डिस्कस करेंगे। फिर जो होगा आप लोगों को कल का ब्लॉग में बताएंगे। तो चलिए आज का ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं।